वापिस फैका गेंद को स्टम्स की तरफ टरेक्ट हेट बढ़िया फील्ड जोरदार अपील फील्डिंग यूनिट से लेकिन अमपायर ने फैसला दिया बल्ले बास के पक्ष में नाट आउट दो दो हाथ करने की मंचा से आये हैं मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम यह चौका नहीं यह संदेश है कि यहां गेंद डालोगे तो बांडरी से उठा कर लाओगे गेंद को फड़ा सा काम करना पड़ेगा अपने ताल मेल पर क्योंकि यह है रन आउट और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंद बास के नाप तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता अब आया है वो बल्ले बास जो टीम को ले जा सकता है जीत के पार बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डाट बॉल गेंद बास की चतुराई से की है गेंद बासी बल्ले बास को रखता है खामोश टुक और डाट गेंद जहां था फील्डर वहीं थमाया कैच सटी गेंद बासी बल्ले बास को मतलब समझाया शून्यका नया बल्ले बास आया है क्रीस कर अब उमीद है कि ये टीम की उमीदों पे खरा उतरेगा तहे तूफान आने वाला है एक पेस बूलर गया तो उससे बहतरीन गेंद बासी के लिए आया इस शॉट को देखके तो जोश आ गया मन कर रहा है कि गलव्ज मैं भी पहन लूँ टाइम फॉर फ्री हिट अच्छा मौका है बल्ले बाजी यूनिट के लिए कुछ रन बट औरने का मुफ्ट की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका छका लगा नहीं पाए यह आउट करार दिया है अंपायर ने प्राक्समन को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपायर की तरफ अब यह चुनोती दे रहे हैं अंपायर के डिसीजन के सटीक लाइन सटीक लेंद कठिन सवाल नहीं था जवाब इलकुल साधारन बल्लेबासी गिफ्ट में दे दी अपनी फिकेट नया बल्लेबास प्रीज पर और नया काम करना होगा स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बढ़ाना होगा फिल्डर की अच्छी एफट और बड़िया थ्रो भी ओवर स्टेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बॉल नो बॉल बिसाइड की है समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का ठाइम विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं है सटीक त्रो डिरेक्ट हेट बल्ले बाज खत्रे में फील्डर का बढ़िया त्रो एक दम्स टम्स के उपर बड़ी गलती हो गई नो बॉल यानि की फ्री बी बल्ले बाजी की टीम को बॉलर का नुकसान बल्ले बाज का फाइदा अमपायर ने सिगनल की है फ्री हिट एक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धीमे बड़िया स्लो वन हैंटी और ये गई चार के पाफ अंडरस्टैंडिज तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती रंस पर लगाना चाहते हैं लगाम तो गेंद थमाई है लेक्स पिनर को तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रेयास फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉफ स्पिनर की खास बाद बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रंग बटोरा बल्ले बास उने सठीक लाइन सठीक लेंथ सम्मान दिया एक अच्छी गेंद को फॉर्वर डिफेंस सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बास खामोश सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल बल्ले बास के पास नहीं था जवाब फील्डर का बढ़िया थ्रो एक तंस तंस के उपर करीबी मामला बल्ले बास ने लगाई जबरदस डाएक डिरेक्ट हिट ज़रूर है लेकिन बल्ले बास सुर्रक्षित नॉट आउट इसे कहते हैं संभल कर खेलना इन दो रंज के साथ संभाल रहें अपनी टीम को चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास आखरी गेंद हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक्ट उच्छाल ये है टॉफ स्पिनर की खास बाद मुश्किल से एक डेर स्टम दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना ये निर ने बल्ले बास के पक्ष में अंपायर ने नकार दिया अपील को दो रन से अपनी गारी को आगे बढ़ाया है असा परिशान किया है गेंद बास को तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मगंदाज में खेला सटी गेंद डॉट बास अगेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉफ स्पिन का किया है इस्तमार फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास दिशा खराब तो दशा खराब दिशा हीं गेंद है वाइट के जरीए एक अतरिक्त रन है हवा में तेज़ जरूर थी लेकिन मिला अतरिक्त उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खासबा ये तो थोड़ी सी खराब सी गेंद नो बॉल का इशारा मिलेगी फ्री हिट एक महंगी डिलिवरी दे कर गई है मुफ्त की गेंद यानि ये फ्री हिट टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन आगे वाले पाउं को मुफ्त की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका चक्का लगा नहीं पाए आसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इसतमार हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रॉनिंग बिट्वीन दे विकेट्स बल्ले बाज जाबाज हवाई फायर चार रॉन टॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बाज को अच्छा प्रेयास एक और खराब गेंद दिशाहीन गेंद वाइड का इशारा अमपायर का बाज़ा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमार रॉकेट आम है इस फील्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है फ्लिपर डाली तेजी से अंदर बल्ले बाज संकट में बल्ले बाजी की टेक्सबुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब अविश्कार किया है फील्डर की अच्छी एफ़र और बढ़िया थो भी फड़ा नीचे की तरफ रही है गेन चतुराई वाली बोलिंग गेंद बाज की बल्ले बाज पूरी तरह से हुआ बेजुबान बढ़िया गेन कोई रन नहीं इस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन दर्श गोगो किया फील्डर में तबदील इस शॉट ने लूटी वहवाई तो वो तूफान से पहले की शांती ही थी छे लगाया बल्ले बाज में ओवर की आखरी गेन देख कर गई है चौका एक की बाद एक साधारण गेन बहुत सारे रन बाद में शायद पच्चतावा होगा काम मुश्किल है तभी तो करने योग्य है और ऐसा नहीं कि पादाज अच्छा तो अच्छा समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ बल्ले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात फिल्लर की अच्छी एफ है और बढ़िया थोब है इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज कहने को तो छे रन है लेकिन लंबाई देखे शॉट की तो मिलने चाहिए आठिया दस क्या गमाल का शॉट है ये बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग पढ़िया रन भटोरा बल्ले बाजों ने बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर अधबुद अविश्वस निये शॉट इस बल्ले बाज का शॉकिंग इंपक्ट रॉकिंग आउटकम छे रन मिलेंगे यहाँ पर अंडस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती फील्डरों गेंदबास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थो बल्ले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश गीपर गीपर चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्ले बाज भाग के तो पहुँचे नहीं क्रीज तक रन आउट करार दिये गए अब पैविलियन तक और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंदबास के न तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने एस्टीज पर आए है नए बल्ले बाज उमीद आई है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे ताट वस अ सिटाप फिलर कर रहे थे इंतजार गेंद गई उनकी जोली में बल्ले बाज गया पैविलियन के तरफ जानदार, धारदार, असरदार गुच्छों में गिरी है विकेट्स बल्ले बाजी टीम ने अब फैसला कर लिया है कि टॉप ओर्डर के जो महतुबूर खिलाणी है उनकी को भेजा जाएगा अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज लेकिन क्या आज विकेट्ट चटका सकते हैं जबरदस शॉट के साथ एक करारी शुरुआत पहली गेंद पहला चौका यहां तो क्राउड में भी हेलमेट बटवाने पड़ेंगे एक और गेंद गई है स्टैंज में गेंद बाज के छक्के छुड़ा दिये छक्का जड़ दिया बल्ला तो बहुत जोर से घुमाया लेकिन गेंद नहीं सिरफ हवा से हुआ संपर्क सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बाज खामोश फील्डरों गेंद बाज का अच्छा ताल मेल बड़िया थ्रो रन अप में ही थोड़ी सी गड़बर थी कर गए थोड़ा सा ओवर स्टेप एक्स्ट्रा रन और एक्स्ट्रा गेंद मिलेगी बल्ले बाजी टीम के फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्ले बाज का तिर्चे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट स्ट्लॉग डाउन दग्राउंड मैदान पर नए है जनाब ये पैविलियन से सेट होकर आए है चौके से शुरुआत एक और नो बॉल ये एक्स्ट्रास बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को और क्रीस पे खड़े बल्ले बाज के लिए है अब ये फ्री हिट स्लैम नो फ्लाइंग जोन भूशित कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंद रही एक बार फिर हवा में छे रन वाउव क्या ड्राइव है ये गेंद पे तो मानने का प्रयास ही नहीं किया था शरीर का निशाना साधा सबलता भी मिरे बहुत ही महंगा ओवर और गेंद बाज निराश बहुत ही प्रभावशाली है ये मीडियम पेस गेंद बाज 1-1-1 इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्ट ठोस्ट ये वो कैच है जो बहुत सारे फील्डर चूप जाते हैं लेकिन ये खिलाडी नहीं ये फील्डर नहीं मिडल लॉडर का बल्ले बाज अब क्रीज पर तो उमीद यही है कि स्टेबलाइज करेंगे इस पारी को एक और नो बॉल ये एक्स्ट्राज बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम थोड़ी अधमनी सी एफट लगी यहाँ पर उमीद है कि जो फ्री हिट पर किया वो बाकी गेंद पर नहीं करेंगे जनाब गेंद बास कर रहे हैं निरनायक और सबसे रोमान चकोवर की शुरुवात बोलर के सर के उपर से उड़ता हुआ यह बढ़िया शॉप बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोर आप बल्ले बाजो ने आखरी लमहों में है यह मुकाबला और जरदिया एक चौका अब यहां तो भगने की भी जरूरत नहीं विकेट का मौका, कैच का चांस ओ-ओ-ओ, कैच छूटा, दिल तूटा हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रनिंग बेट्वीन दे विकेट्स फिल्डर की अच्छी एफ हो, और बड़ी अथोगी बड़ी गलती हो गई, नो बॉल याने की फ्री बी बल्ले बाजी की टीम को और क्रीस पे खड़े बल्ले बाज के लिए है, अब ये फ्री हेट या तो आपको जीत मिलती है या आपको सीख मिलती है जीतने वाली टीम को बढ़ाई जरूर है लेकिन हारने वाली टीम यहां से बहु मुले सीख लेगी और आगे की तरफ चलेगी